नमस्कार, मैं वैशाली, मेरे इसी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरी आज की रेसिपी है चना दाल की चटनी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती। आप इसे खाने के साथ तो ले ही सकते हो, साथ ही आप इस चटनी के साथ में पकौड़े खा सकते हो, वड़े खा सकते हो, ढोकले के साथ भी ये बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे डोसे के साथ भी खा सकते हो। तो मैंने एक कटोरी चना की दाल को लगभग दो से तीन घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। अच्छी तरह से फूल गई है दाल। और इसमें मैं डाल रही हूँ एक हरी मिर्च। मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हो। एक छोटा टुकड़ा अदरक का है, लगभग आधा इंच से कम ही है। और मैं ये चटनी दही से ही पीसूँगी और हल्का सा खटास है दही में, तो लगभग ज़रूरत के अनुसार हम दही लेंगे। तो मैंने तीन से चार चम्मच दही लिया हुआ है। एक चुटकी मैंने यहाँ पर हींग लिया हुआ तड़के के लिए और राई भी आधा चम्मच लिया हुआ तड़के के लिए। और क्योंकि दही में हल्की सी खटास है तो मैं इसमें आधा चम्मच चीनी डाल रही हूँ, इसमें चटनी का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, एक चुटकी हल्दी पाउडर लिया हुआ है और तड़के के लिए एक चम्मच तेल है। तो शुरू करते हैं चटनी बनाना। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा वाला मिक्सर जार ले लिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी भीगी हुई चने की दाल, साथ ही अदरक भी और हरी मिर्च भी। मिर्च को दो टुकड़ों में करके मैंने डाल दिया है। साथ ही मैं अब दही डाल दूँगी। दही आप ज़रूरत के अनुसार ले सकते हो। इसी में मैं अब नमक और चीनी भी डाल दूँगी, साथ में अच्छे से मिक्स भी हो जाएंगे और चटनी को पीस लूँगी। ये देखिए चटनी पीस चुकी है और बहुत ही बढ़िया चटनी पीसी हुई है। अब मैं चटनी को एक बाउल में निकाल लूँगी, फिर इसको तड़का लगाऊंगी। तो चटनी के ऊपर ही मैंने एक चुटकी हल्दी और एक चौथाई चम्मच हींग लिया हुआ था, वो मैंने डाल दिया है। और तेल गरम करने मैंने रख दिया था तड़के के लिए, तो तेल अच्छा गर्म हो चुका है। तो अब मैं इसमें राई डाल दूँगी। जैसे ही राई अच्छी क्रैकल हो जाएगी तो वैसे ही गर्मा गर्म तेल में हींग और हल्दी के ऊपर डाल दूँगी, जिससे चटनी का फ्लेवर और भी बढ़ जाएगा। और उसके बाद अच्छे से मिक्स कर दूँगी। चना दाल की चटनी बनके तैयार है खाने के लिए। और आपने देखा ये चटनी बनाना कितना आसान है। आप इसे रोटी, पराठे, पकौड़ों के साथ में खा सकते हो। और ये चटनी मैंने कच्चे चने की दाल से बनाई है, लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आप इस चटनी को फ्रिज में रख के आराम से दो तीन दिन तक खा सकते हो। और कमेंट करके बताना ना भूलें कि चना दाल की चटनी की रेसिपी आपको कैसी लगी। और मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।